नमस्कार दोस्तों, मोटिवेशन की धारा में एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जब आप प्रतिरोध को यानी कि रेजिस्टेंस को छोड़ देते हैं तो आप मनचाही चीज़ों को अट्रैक्ट करने वाले एक चुंबक की तरह काम करते हैं। रेजिस्टेंस क्या होता है जिसकी वजह से हम मनचाही चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में अट्रैक्ट नहीं कर पाते, या यूँ कहिए कि सारी कोशिशें करने के बावजूद भी हम अपनी मनचाही चीज़ों को हासिल करने में क्यों नाकामयाब हो जाते हैं। दोस्तों, जब हम किसी चीज़ का प्रतिरोध करते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि हम उसे नहीं मानते। एक्चुअल में किसी भी चीज़ का प्रतिरोध करने का मतलब है कि हम अपनी खुशी का प्रतिरोध करते हैं, हम अपनी फ्रीडम का प्रतिरोध करते हैं, या फिर यूँ कहिए कि हम अपने ब्रह्मांड से प्रेम करने का प्रतिरोध करते हैं। तो हमारा रेजिस्टेंस, हमारा प्रतिरोध ही होता है जिसके कारण हम आगे नहीं बढ़ पाते। हम उसी चक्रव्यूह में हमेशा गोल गोल घूमते रहते हैं। यही चीज़ें हमें लाइफ में आगे बढ़ने से रोकती हैं। तो इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि हम इस रेजिस्टेंस से कैसे बाहर निकल सकते हैं ताकि हम अपनी लाइफ में जो चाहते हैं उसे अचीव कर पाएँ। तो पहली बात तो अपने दिमाग में ये बिठा लीजिए कि आप अगर किसी भी चीज़ को अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करना चाहते हैं तो आपको प्रतिरोध करना छोड़ना होगा, क्योंकि जब आपकी लाइफ में किसी भी तरह का रेजिस्टेंस नहीं होता, यानी कि रेजिस्टेंस की एब्सेंस होती है, तो आपके अंदर उस वक्त प्यार और आभार होता है और आप एक मैग्नेट की तरह काम करते हैं। क्योंकि उस वक्त जब आप अच्छा महसूस करते हैं, प्रेम के साथ जुड़ते हैं, तो आपकी जो एनर्जी होती है तो वो यूनिवर्स को प्रेम की एनर्जी भेजती है। आपकी एनर्जी यूनिवर्स के साथ कनेक्ट होती है और उसे बताती है कि आप कितने ज़्यादा खुश हैं। और जब यूनिवर्स को ये मैसेज मिलता है कि आप बहुत खुश हैं, तो यूनिवर्स आपको उसी तरह की सिचुएशन, उसी तरह की चीज़ें आपकी लाइफ में भेजना स्टार्ट कर देता है जिससे आप और ज़्यादा अच्छा महसूस करें। और जब आप अपनी इस कंडीशन को एक्सेप्ट करना स्टार्ट कर देते हैं तो यूनिवर्स भी आपके लिए काम करना स्टार्ट कर देता है। उस वक्त जब आप किसी ऐसी चीज़ के बारे में सोचेंगे जिसे आप अपनी लाइफ में पाना चाहते हैं तो वो आपके सामने आ जाएगी। ऐसे पुराने मुद्दे जिसकी वजह से आप परेशान थे अब आपके जीवन में नहीं रह जाएंगे। आपकी जो भी प्रॉब्लम थी वो जल्दी से जल्दी सॉल्व होनी स्टार्ट हो जाएंगी और आप अपने आसपास की हर एक चीज़ और हर किसी चीज़ से जुड़ा हुआ महसूस करेंगे। दोस्तों, हमारी लाइफ में एक बार में एक ही चीज़ काम कर सकती है, या तो वो किसी चीज़ को लेकर एक्सेप्टेंस होगी या फिर रेजिस्टेंस होगी। जब हम रेजिस्टेंस का पूरी तरह से त्याग कर देते हैं, यानी कि जब हम अपने आप को किसी भी सिचुएशन के प्रति पूरी तरह से सरेंडर कर देते हैं, तो उस वक्त हमारे अंदर प्यार की भावना जागृत होती है। जब आप प्रतिरोध को छोड़ देते हैं, आपके अंदर प्यार की भावना जागृत हो जाती है। चलिए इसे एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं।
मान लीजिए कोई ऐसा गलत काम है जिसे आपने नहीं किया, लेकिन चार लोग जब आप पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि इसे आप ही ने किया है, आप ही ने किया है, तो आप बहुत ज़्यादा बेचैनी महसूस करते हैं। आप उसके अगेंस्ट हो जाते हैं, आप उसका प्रतिरोध करते हैं। आपके अंदर रेजिस्टेंस की भावना बहुत ज़्यादा तीव्र हो जाती है। जब जब आप पर वो इल्ज़ाम लगाया जाता है, आप प्रतिरोध की भावना के साथ भर जाते हैं और ये तब तक चलता रहता है जब तक आप उनकी बातों को डिनाई करते रहते हैं, और ये सिलसिला ऐसे ही बढ़ता रहता है और आपके अंदर प्रतिरोध दिन पर दिन बढ़ता चला जाता है। आप बेचैनी और परेशानी महसूस करते हैं और इतना ही नहीं, इसका असर आपकी लाइफ पर भी पड़ता है। लेकिन अगर हम इमेजिन करें कि इसके उलट जब आप पर इल्ज़ाम लगाया जाता है, माना कि वो काम आपने नहीं किया, फिर भी आप जब उसे एक्सेप्ट कर लेते हैं और कहते हैं कि हाँ मैंने ही किया है, लेकिन इसके उलट तब क्या हो जब आप पर किसी तरह का आरोप लगाया जाता है और आप उसका प्रतिरोध किए बिना शांति से सुनते हैं और उल्टा इल्ज़ाम लगाने वाले से ही पूछते हैं कि अगर ये गलत काम मैंने ही किया है तो आपके पास क्या सबूत है, या मुझे इस काम को करते हुए किसने देखा है, या आपके पास जो भी सबूत हो वो लाकर मुझे दिखा दीजिए, उसके बाद मैं इस काम को करने की पूरी जिम्मेदारी अपने ऊपर ले लूंगा। तो दोनों ही सिचुएशन में आपने एक ही बात कही, आपने इस काम को करने की जिम्मेदारी अपने ऊपर नहीं ली। दूसरे वाक्य में आपने इल्जाम लगाने वाले का प्रतिरोध भी नहीं किया और उसे स्वीकार भी नहीं किया, लेकिन आपकी जो मनस्थिति थी वो पूरी तरह से स्टेबल रही। आपने अपने दिमाग के ऊपर किसी को भी हावी नहीं होने दिया। तो दूसरी कंडीशन में आप कभी भी उस बात को लेकर परेशान नहीं होंगे। आपने इल्जाम लगाने वाले पर ही उसका भार डाल दिया कि वही वो साबित करे कि आपने क्या किया है। तो याद रखिए कि जब आप किसी चीज़ का भी प्रतिरोध करते हैं तो आप उन बातों को साबित करने की जिम्मेदारी भी पूरी तरह से अपने ऊपर ही लेते हैं। तो जब तक आप किसी भी बात का प्रतिरोध करते रहेंगे, आपकी ज़िंदगी में परेशानियां बनी रहेंगी और आप मनचाही चीज़ों से उतने ही दूर होते चले जाएंगे और उन्हीं बेकार की बातों में गोल गोल घूमते रहेंगे। दोस्तों, सच तो ये है कि हम पूरी ज़िंदगी प्यार का विरोध करते रहते हैं और इसका कारण है हमारे अंदर का अहंकार, और अहंकार प्यार के बिल्कुल अपोजिट होता है। हम अपने अहंकार पर बहुत ज़्यादा निर्भर हो गए हैं। सच तो यह है कि हम खुशी और विश्वास की जगह डर की कंडीशन में बहुत ज़्यादा सहज महसूस करते हैं। हमने खुद को निराश, आहत और उत्तेजित होने से बचाने के लिए डर पर भरोसा करना सीख लिया है। जिस दिन आप ये समझ जाते हैं कि आपको आपके अंदर का अहंकार ख़त्म करना है या फिर आप अहंकारी हैं, उसी दिन आप रेजिस्टेंस को भी अपनी ज़िंदगी से निकाल बाहर कर देते हैं। अपने रेजिस्टेंस से मुक्त होने के लिए पहला कदम इसे स्वीकार करना होता है। जब तक हम अपनी लाइफ में किसी भी बात के लिए प्रतिरोध को पकड़े रहते हैं, हमारी लाइफ पुराने पैटर्न पर ही चलती रहती है। तो आपको प्यार को स्वीकार करने के लिए नफरत को अपनी लाइफ से बाहर करना होगा। अगर आपके साथ किसी ने बुरा किया है तो उसे माफ़ करना होगा। अगर आपके साथ पास्ट में कुछ गलत हुआ है तो आज आपको अपने अंदर से वो डर बाहर निकालना होगा, उसे एक्सेप्ट करना होगा ताकि आपका फ्यूचर सिक्योर हो सके और आप अपने उस पुराने पैटर्न से बाहर आ सकें। अगर आपने किसी के साथ कुछ गलत किया है तो खुद को माफ़ कर दें, अपने अंदर के गिल्ट को बाहर निकाल दें और अगर आपके साथ किसी ने गलत किया है तो आप उसे माफ़ कर दें और जीवन में आगे बढ़ने का रास्ता खोजें। जब आप किसी के बारे में कहते हैं कि मुझे उससे बात नहीं करनी या फिर मुझे अपनी लाइफ से उसे बाहर निकालना है, तो असल मायने में आप उस चीज़ की रेजिस्टेंस में होते हैं। आप नोटिस करेंगे कि आप सबसे ज़्यादा उसी व्यक्ति के बारे में बात कर रहे होते हैं, उसी व्यक्ति को अपने दिमाग में बार बार याद कर रहे होते हैं। असल में अगर आप किसी व्यक्ति को अपनी ज़िंदगी से बाहर निकालना चाहते हैं, आप किसी को भूलना चाहते हैं, तो आपको उसे माफ़ कर देना होगा। और जिस दिन आप उस व्यक्ति को माफ़ कर देंगे, वो व्यक्ति आपके लिए एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। वो व्यक्ति पूरी तरह से आपके दिमाग से बाहर निकल जाएगा और आप खुद भी अपने दिमाग से एक बहुत बड़ा बोझ उतार लेंगे। जिंदगी में रेजिस्टेंस को निकाल फेंकने का दूसरा तरीका है सरेंडर कर देना। जब आप अपने डर के प्रति अपने आप को पूरी तरह से सरेंडर कर देते हैं, उसी दिन आप जीना भी सीख जाते हैं। जब आप अपनी लाइफ को कंट्रोल करना छोड़कर खुद को सरेंडर कर देते हैं ज़िंदगी के हाथों में, तब आप देखते हैं कि आप कितना हल्का महसूस करने लग जाते हैं। ये एक नदी में बहने जैसा है। जब तक आप उस नदी में हाथ पैर चलाते रहते हैं, आपका जीवन खतरे में रहता है। जब आप अपने आप को नदी की धाराओं के प्रति समर्पित कर देते हैं, तो एक दिन नदी आपको किनारे पर ला देती है। अगर आपको अपने में विश्वास नहीं है तो आपको अपने माइंड को रीप्रोग्राम करने की ज़रूरत है। जब आप अपने जीवन की प्लानिंग्स के लिए खुद को सरेंडर कर देते हैं, उस पर नियंत्रण करना छोड़ देते हैं, तो आप उस अलाइनमेंट में आ जाते हैं जहां वो चीज़ें खुद ब खुद चलकर आपकी लाइफ में आपका स्वागत करती हैं। रेजिस्टेंस को अपनी लाइफ से दूर भगाने के लिए तीसरा स्टेप है कि आप सही समय पर सही निर्णय लें। आपकी लाइफ में मुश्किल दौर हो या फिर कैसा भी मौका क्यों ना हो, अगर आपको कोई निर्णय लेना है तो वो आप अपने फेवर में लेते हैं ताकि आपकी लाइफ सुरक्षित रह सके। लेकिन आपने देखा होगा कि हम जितना ज़्यादा इस बात के लिए सचेत रहते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा कैसे सुरक्षित रह सकते हैं, उसी के हिसाब से जब हम निर्णय लेते हैं तो हम देखते हैं कि हम उतने ही ज़्यादा असुरक्षित होते हैं। ऐसा सिर्फ इसलिए होता है कि जब भी आप किसी चीज़ के लिए डिसीज़न लेते हैं तब आप बहुत ज़्यादा नेगेटिव होते हैं। आप ये सोचने में बहुत ज़्यादा वक्त गुजारते हैं कि आपके इस डिसीज़न से कहीं कोई चीज़ गलत ना हो जाए, जबकि आपको सोचना ये चाहिए था कि आपके डिसीज़न की वजह से क्या-क्या चीज़ें आपकी लाइफ में अच्छी हो सकती हैं। तो आपको इस बात को समझना होगा कि जब भी आप किसी चीज़ के बारे में, अपनी लाइफ के बारे में, फ्यूचर के बारे में, अपने परिवार के बारे में कोई भी डिसीज़न लेते हैं तो आपको पास्ट में हुए इंसिडेंट का रेफरेंस कभी नहीं लेना है।
क्योंकि अक्सर हम उन्हीं चीज़ों का रेफरेंस लेते हैं जो चीज़ें हमारी लाइफ में गलत हुई होती हैं और हम उन इंसिडेंट को सोचकर डर जाते हैं और डिसीज़न लेते वक्त भी हम उसी वाइब्रेशन के साथ वो डिसीज़न लेते हैं कि कहीं वो चीज़ें पहले की तरह गलत ना हो जाए, और अक्सर होता भी वही है, क्योंकि डिसीज़न लेते वक्त हमने नेगेटिव विचारों को ही अपने मन में रखा था, हम उसी के अलाइनमेंट में थे, तो आउटपुट तो नेगेटिव आने ही थे। रेजिस्टेंस से दूर भागने का चौथा स्टेप है हमेशा खुश रहना, हमेशा प्रेजेंट में जीना। हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम अपने आप को खुश रखें और अपने आप को खुश रखने के लिए हमें हमेशा प्रेजेंट में जीना होगा। आपने ये अक्सर सुना होगा कि हम जिस तरह की वाइब्रेशंस में होते हैं, जिस तरह की एनर्जी हम अपने अंदर से रिलीज़ करते हैं, उसी तरह की चीज़ों को हम अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करते हैं। तो अभी आप जिन भी चीज़ों के बारे में सोचकर खुश होते हैं, वो चीज़ें जल्दी से जल्दी आपकी लाइफ में अट्रैक्ट होती हैं। और इतना ही नहीं, जब आप खुश होते हैं तो इसका असर आप ही की लाइफ में नहीं होता, आपसे जुड़े हर एक इंसान, इवन जानवर पर भी आप अपना पॉजिटिव असर छोड़ते हैं। जब आपके अंदर रेजिस्टेंस नहीं होता तो आपके अंदर प्यार होता है, खुशी होती है और उस कंडीशन में आप एक मैग्नेट की तरह काम करते हैं। आप अपने जीवन में हर एक उस चीज़ को अट्रैक्ट कर सकते हैं जिसके बारे में आप सोचते हैं, जिसके बारे में आप सोचते हैं, जिसे आप पाना चाहते हैं। लेकिन वो तभी पॉसिबल है जब आपके अंदर रेजिस्टेंस ना हो। तो इसके लिए प्रैक्टिस करके आप इन चीज़ों से बाहर निकल सकते हैं और अपनी लाइफ में मनचाही चीज़ों को अट्रैक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन दूसरों की तरह आपकी लाइफ में भी काम करे, तो आपको रेजिस्टेंस की भावना से बाहर निकलना होगा, क्योंकि जब तक आप रेजिस्टेंस की भावना को अपने अंदर रखेंगे, वो चाहे किसी भी चीज़ के प्रति हो, आप अपनी लाइफ को आगे बढ़ने से रोकते हैं, आप खुशी को आने से रोकते हैं। तो होप फ्रेंड की ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। इसी तरह की मोटिवेशनल वीडियो से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक और शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।